हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका CHIRAG CLASSES के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले BSF head constable and ASI भर्ती 2024 के बारे में। इसके अंदर हम बात करेंगे कि इसकी वैकेंसी बढ़ने वाली है या नहीं बढ़ने वाली, कितना कंपटीशन आपको देखने को मिलेगा, सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूं। ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, वीडियो के लास्ट तक बने रहे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे भर्ती संबंधित नई नई जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि इसका फिजिकल कब तक हो सकता है, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूं, अगर आप भी यहां पर SSC GD भर्ती 2024-25 यानी जो नई वाली वैकेंसी है, अगर इसकी तैयारी में लगे हुए हैं तो यहां पर किरण पब्लिकेशन की बेस्ट बुक मार्केट के अंदर आ चुकी है सब्जेक्ट वाइज। जी हां फ्रेंड्स, सब्जेक्ट वाइज आ सकती है। यहां पर हिंदी, मैथ और सामान्य ज्ञान, Reasoning की बुक की मैंने फोटो बाय मिस्टेक नहीं लगी है, ठीक है। तो यहाँ पर चारों सब्जेक्ट की बुक है। इसके साथ साथ यहाँ पर आपको इस प्रत्येक बुक के अंदर 2013 से लेकर 2024 तक के मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल मिल जाएंगे जो परीक्षा में पूछे गए हैं, ठीक है। और ये प्रत्येक बुक आपके टीसीएस पैटर्न के ऊपर रहने वाली है। अगर बात करें हिंदी वाली बुक की तो यहाँ पर 2190 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विद सॉल्यूशन के साथ। अगर बात करें यहाँ पर मैथ वाली बुक तो इसके अंदर 2200 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विद सॉल्यूशन के साथ। अगर बात करें सामान्य ज्ञान वाली बुक तो इसके अंदर भी आपको 2190 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विद सॉल्यूशन। अगर बात करें Reasoning वाली बुक की तो Reasoning वाली बुक के अंदर भी आपको लगभग 2190 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विद सॉल्यूशन के साथ। तो चारों बुक मार्केट के अंदर आ चुकी है, ठीक है। इनके अंदर आपको फ्री में स्केच कार्ड भी मिल जाएंगे जिसके अंदर आपको मॉक टेस्ट दे पाओगे, ठीक है। अब यहां पर मैं आपको बता देता हूं, अगर आप हमारी इन बुक से तैयारी करते हैं तो इन आपको क्या फायदा मिलने वाला है। मतलब जो किरण पब्लिकेशन वाली बुक से अगर आप तैयारी करते हो तो इनसे क्या फायदा मिलने वाला है। अगर जैसे बात करें मैथ वाली बुक, तो मैथ वाली बुक आपकी चैप्टर वाइज बुक रहने वाली है। इसमें टोटल 19 चैप्टर आपके कवर किए गए जो SSC GD के अंदर पूछे जाते हैं। और ये बुक आपकी, इस बुक के अंदर आपको 2200 प्लस टीसीएस आधारित क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। और इस बुक के अंदर केवल जीडी के सवाल पूछे गए हैं, ऐसा नहीं किसी अन्य एग्जाम के सवाल डाले गए। जीडी की बुक है तो जीडी के सवाल आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। और ये बुक आपको एक सौ पच्चीस रुपए में मार्केट के अंदर मिल जाएगी, तो आप इनको परचेज कीजिए, अपनी तैयारी को और भी ज्यादा बेहतर बनाइए, ठीक है फ्रेंड। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सभी बुक्स का मैं आपको लिंक दे दूंगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर फ्रेंड्स बात करते हैं 2024 वाली BSF HCM and ASI भर्ती के बारे में कि इसके अंदर कंपटीशन कितना है। तो इसको जानने के लिए सबसे पहले आपके पास बीएसएफ हेड कांस्टेबल 2023 वाली भर्ती का डेटा आपके पास होना चाहिए, जिसमें आप सभी को पता है 300 प्लस आपकी ये वैकेंसी थी, ठीक है। टोटल सीट की बात करें, टोटल यहां पर कितने फॉर्म अप्लाई हुए थे, तो यहां पर छह लाख बाईस हजार चार सौ चौसठ यहां पर फॉर्म अप्लाई हुए थे। कब? जब आपकी 300 प्लस आपकी वैकेंसी थी। पर सीट कंपटीशन की बात करें तो 1927, एक सीट के ऊपर 1927 कैंडिडेट का यहां पर कंपटीशन था।
ठीक है। अगर अटेंडेंस की बात करें, एग्जाम के अंदर कितने उपस्थित हुए थे, तो 3.5 लाख कैंडिडेट यहां पर एग्जाम के अंदर उपस्थित हुए थे, ठीक है। एग्जाम पर सीट कंपटीशन है, मतलब एग्जाम देते समय पर सीट, एक सीट के ऊपर कंपटीशन कितना था, तो यहां पर आप देख सकते हैं एक हजार तिरासी कैंडिडेट का फिर भी आपको कंपटीशन देखने को मिला था। और ये आपकी कट ऑफ रही थी। अगर बात करें यूआर की तो 92 कट ऑफ गई थी, ठीक है। ओबीसी का यहाँ पर 89 कट ऑफ गया था, ईडब्ल्यूएस का 87 कट ऑफ आपको देखने को मिला था, एससी का 84 कट ऑफ आपको देखने को मिला था और एसटी का 79 आपको कट ऑफ यहां पर देखने को मिला था। किसकी बात कर रहा हूं मैं, बीएसएफ एचसीएम एंड एएसआई भर्ती 2023 की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो अब यहां पर 2024 वाली वैकेंसी के अंदर आपको कंपटीशन कितना देखने को मिलेगा, तो फ्रेंड सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, यहां पर जो आपकी ये हेड कांस्टेबल वाली भर्ती है ये लगभग 1526 पदों के ऊपर है, ठीक है। और ये वैकेंसी अभी बढ़ेगी, ये बढ़ेगी कैसे, लास्ट में मैं आपको पूरा रीजन बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले अगर आप ध्यान से देखोगे तो टोटल यहां पर 8 लाख के करीबन यहां पर फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं, ठीक है। पर सीट कंपटीशन यहां पर 526 कैंडिडेट का है, ठीक है। और फॉर्म रिजेक्ट हो भी हो, मतलब लगभग यहां पर अगर फॉर्म रिजेक्ट की बात करें तो पचास लाख के पचास हजार के करीबन यहां पर फॉर्म रिजेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। और यहां पर पीईटी पीएसटी के अंदर लगभग पांच लाख पांच लाख बच्चे पीईटी पीएसटी देंगे, यानी लगभग फिजिकल के लिए, ठीक है। अब यहां पर क्वालिफाई देखें तो 4 लाख बच्चे यहां पर क्वालिफाई हो जाते हैं, ठीक है। इसके बाद में अगर आप देखें एग्जाम में, तो एग्जाम में लगभग 3.5 लाख कैंडिडेट यहां पर एग्जाम देते हैं, ठीक है। तो इसके बाद पर सीट कंपटीशन की बात करें तो एक सीट के ऊपर एक सौ छियानवे कैंडिडेट का अभी आपको कंपटीशन देखने को मिलेगा। और जब ये वैकेंसी बढ़ जाएगी, लगभग ये छब्बीस के बराबर आपकी वैकेंसी होने वाली है, तब आपको एक सीट के ऊपर लगभग लगभग 80 के करीबन आपको कंपटीशन देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहां पर फ्रेंड्स मैं आपको ये बताऊंगा कि आपकी ये बीएसएफ एचसीएम वाली वैकेंसी क्यों बढ़ेगी। तो सबसे पहले अब यह आपने जो नोटिस है ये आपने ध्यान से देखा होगा, ये कुछ दिन पहले जारी हुआ था, ठीक है। और ये किसने जारी किया था, गृह मंत्रालय की तरफ से ये जारी हुआ था, जिसके अंदर डेट आप देख सकते हैं 24 जुलाई 2024, ठीक है। और यहां पर बात आप देख सकते हैं केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों सीएपीएफ और असम राइफल में 1 जुलाई 2024 तक कुल स्वीकृत पदों की संख्या कितनी है, दस लाख पैंतालीस हजार सात सौ इक्यावन के मुकाबले चौरासी हजार एक सौ छह है। मतलब इतने पद अभी भी खाली पड़े हैं। इसके बाद में देखोगे रिक्तियों को भरना एक सतत प्रक्रिया है और मंत्रालय यूपीएससी, एसएससी और संबंधित बलों के माध्यम से रिक्तियों को तेजी से भरने के लिए गंभीर कदम उठाता रहा है, ठीक है। यहाँ पर पद किससे किससे भरे जाएंगे, एक तो आपका SSC GD वाली वैकेंसी है, इसके अंदर लगभग आपकी पचास हजार के करीबन आपकी ये वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद में यूपीएससी है तो यूपीएससी की लगभग आपकी तीन सौ से चार सौ के करीबन आपकी वैकेंसी आप मान लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद में आपकी जो ट्रेडमैन है, ट्रेडमैन की वैकेंसी भरी जाएगी। इसके बाद में आपकी बीएसएफ बीएसएफ हेड कांस्टेबल है, ठीक है, इस वैकेंसी के पद बढ़ाए जाएंगे, लगभग बढ़ने के पूरे पूरे चांस है आपके। यहां पर मैं आपको बता देता हूं लगभग ये पद बढ़ के छब्बीस सौ के करीबन आपके हो जाएंगे, ठीक है, दो हजार छह सौ के करीबन आपके ये पद हो जाएंगे। तो एक बहुत बड़ा सुनहरा मौका आप सभी के लिए, ये सारी बात यहां पर कही गई है। ये आप पूरा नोटिस आप देख सकते हैं, ये नोटिस मैं आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर प्रोवाइड करवा दूंगा, वहां से आप उसको देख पाएंगे, ठीक है। यहां पर और भी मैं चीजें हैं इसके अंदर वो दिखा देता हूं। यह भी उल्लेखनीय है कि अप्रैल दो हजार तेईस से दो हजार फरवरी 2024 के बीच सड़सठ हजार तीन सौ पैंतालीस उम्मीदवारों की भर्ती की गई है, ठीक है। इसके अलावा चौसठ हजार इक्यानवे रिक्तियों को अधिसूचित किया गया है। इसके बाद ये भर्ती के विभिन्न चरणों में उपरोक्त ये स्पष्ट की सुरक्षा बलों के आकार की तुलना में नगण्य प्रभावी रिक्तियों के साथ ओवर टाइम सवाल भी नहीं उठाता है, ठीक है। मतलब यहां पर सारी बात आपकी बताई गई है कि इन इन पदों के यहां पर वैकेंसी बढ़ाई जाएगी, ठीक है। यहां पर आप देख पाओगे एसएससी और यूपीएससी, ठीक है, इन बलों के अंदर यहां पर यहाँ पर आपकी वैकेंसी बढ़ाई जाएगी। इसके बाद में यहाँ पर देख सकते हैं कांस्टेबल जनरल ड्यूटी के पद के लिए वार्षिक भर्ती के लिए कर्मचारी चयन आयोग के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं, ठीक है। तो लगभग चांस है आपकी जो बीएसएफ हेड कांस्टेबल वाली जो वैकेंसी है इसके पद बढ़ाए जाएंगे और बढ़कर ये छब्बीस के बराबर हो जाएंगे और तब आपको कंपटीशन और भी कम देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट क्या है, फॉर्म भरते समय मिस्टेक कर दी है या फिर जैसे डॉक्यूमेंट के अंदर मिस्टेक है तो उनको क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूं, आपको कोर्ट से एक एफिडेविट बनवा लेना है और तैयार कर लेना है। जो भी आपकी मिस्टेक है, जो भी आपकी प्रॉब्लम है वो इसके अंदर आपको दिखा देना है, आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं फिजिकल डेट के बारे में कि फिजिकल आपका कब से स्टार्ट हो जाएगा। तो फिजिकल फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूं अक्टूबर तक आपका फिजिकल होने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि यहां पर सबसे पहले आपको बता देता हूं SSC GD वाली भर्ती है, ठीक है। अभी ये लगभग अड़तालीस हजार के करीबन है। इस वैकेंसी का सबसे पहले फिजिकल होगा, ठीक है। अभी तक इसका फिजिकल नहीं हुआ है, इसका फिजिकल होगा और अभी तक इसका एडमिट कार्ड भी जारी नहीं हुआ है, ना इसका कोई डेट जारी हुआ है। लगभग इस, इसका जो फिजिकल है वो सितंबर के सेकंड वीक से स्टार्ट हो जाएगा। लगभग यहाँ पर इसमें पंद्रह बीस दिन का समय फिजिकल होने में लगेगा। और आपका कोई भी डाउट है तो आप पूछिए, प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई देता हूं। मेरे पिछले वीडियो भी आप जाके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope मेरे द्वारा दी गई सारी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।